हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग बेटा, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल skosalia education में। और बेटा आज हम कर रहे हैं हमारी पांचवी क्लास की गणित का बारहवां लेसन स्मार्ट चार्ट। तो बेटा कुछ पोर्शन उसका हमने कर लिया है और कुछ अभी कर रहे हैं अपने आज की इस वीडियो में, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा है हमारे पास विज्ञापन। रागनी को टेलीविजन पर कार्टून देखना बहुत पसंद है, तुमको भी पसंद है ना। एक दिन उसने सोचा कि वह कार्यक्रमों के बीच में आने वाले विज्ञापनों को गिनेगी। विज्ञापन आते हैं ना, तुम भी टीवी देखते हो, तुम्हारे टीवी में भी आते हैं ना बीच बीच में। तो उसने पाया कि हर एक ब्रेक में चौदह विज्ञापन आते हैं, उनमें से दस विज्ञापनों में बच्चे अभिनय करते हैं। चौदह गिने उसने एक ब्रेक में चौदह, और उनमें से दस ऐसे विज्ञापन आए, एडवर्टाइजमेंट जिसको तुम बोलते हो, तो इतनी एडवर्टाइजमेंट में दस, चौदह में से दस ऐसे थे जिनमें बच्चे भी आए थे। तो अब ये कह रहा है कि तुम्हारे विचार में इतने सारे विज्ञापनों में बच्चों को क्यों लिया जाता है? क्योंकि बच्चे आसानी से प्रभावित हो जाते। बच्चे बच्चों को ही देखेंगे तो उनको वो चीज अच्छी लगेगी, ये बच्चा इसके एडवर्टाइजमेंट कर रहा है, ये बच्चा इसको पसंद करता है, तो मैं भी यही रखूंगा, इसलिए बच्चे ज्यादा लिए जाते हैं। टीवी कार्यक्रम के बीच में आने वाले ब्रेक में बच्चों को टैली चिन्हों की सहायता से गिनो। ये तुम्हें गिनने हैं कि बच्चे कितने आए थे, दस आए थे ना, तो दस के लिए टैली चिन्ह क्या बनाओगे, एक दो तीन चार और ये पांच। फिर एक दो तीन चार और ये पांच हो गया ना। पांच और पांच दस, दस ही बच्चे आए थे, दस विज्ञापनों में बच्चे आए थे बेटा, ठीक है। और फिर ये तो हो गई बच्चों वाले, लेकिन ये कह रहा है कि बीच में आने वाले विज्ञापन कितने भी, तो एक उसके बीच में चौदह विज्ञापन आए थे, तो हमने लगा दे एक दो तीन चार। ये तो बेटा एक ब्रेक के हैं, अब दूसरे ब्रेक में कितने आए वो भी तुम्हें गिनना है, उसके आगे लगा दोगे। फिर और भी ब्रेक आया होगा तो उसमें लगा देना। तो यही इसमें कह रहा है कि टीवी प्रोग्राम के बीच में आने वाले ब्रेक में विज्ञापनों को टैली चिन्हों की सहायता से गिनो। ये एक ब्रेक के हमने गिन दिए हैं, ये चौदह है, ठीक है, अंकों में, और टैली चिन्ह इसके इस प्रकार से लगेंगे। आ गया समझ में बेटा? हर एक प्रोग्राम में उसके बीच में जो इंटरवल होता है, ब्रेक होता है, तो उसमें ये जो विज्ञापन आते हैं, एडवर्टाइजमेंट आती हैं, ये भी अलग-अलग हो सकते हैं। जरूरी नहीं सभी में उतनी ही आए, किसी में कम भी आ जाती, किसी में ज्यादा भी। क्या समाचारों के बीच में भी विज्ञापन आते हैं? आते हैं भाई। किसी भी समाचार के जो चैनल है उसको खोलोगे और समाचार पढ़ते पढ़ते देखोगे उसमें आ रहे हैं विज्ञापन।
अब स्वयं करो। अगली बार टीवी पर अपना मनपसंद कार्यक्रम देखते हुए हर ब्रेक में आने वाले विज्ञापनों को गिनो। टैली चिन्हों का प्रयोग करो और जब भी तुम्हें विज्ञापन में कोई बच्चा नजर आए तो टैली चिन्ह के नीचे एक बिंदु लगाओ। टैली चिन्ह लगाना है और अगर जिसी भी किसी ऐड में बच्चा आ रहा है तो वहां पे एक डॉट और लगा देनी है, ठीक है। मान लिया हमने टैली चिन्ह लगाए और विज्ञापनों की संख्या हमारे पास आ गई पांच, चार, तो एक और उसमें ऐसे थे कि बच्चे भी थे तो यहाँ पे डॉट लगा दिए, ठीक है। ये इसका उत्तर नहीं है तो मैंने समझाया है। वैसे अपने उत्तर को अपने दोस्तों के इसके उत्तर से मिलाओ, क्या तुम्हारा उत्तर अलग है। तो ये कह रहा है कि जो तुमने हल किया है, जो उत्तर आए हैं, उन उत्तरों को अपने दूसरे दोस्तों के साथ भी देखो, क्या ये बराबर हैं? नहीं, किसी प्रोग्राम में ज्यादा आ जाएंगे विज्ञापन यानी कि एडवर्टाइजमेंट, किसी में कम आ जाएंगे, तो सबका अलग अलग ही मिलेगा। ये किसी ने कोई प्रोग्राम देखा, किसी ने कोई प्रोग्राम देखा, एक ही प्रोग्राम देखते जब तो बराबर ही ऐड हो जाती, लेकिन अलग अलग देखे हैं इसलिए तो विज्ञापनों की संख्या भी अलग अलग ही होगी। गर्म और ठंडा, क्या तुमने टीवी या अखबार में मौसम की खबर देखी आती है ना, मौसम के बा, बारे में कि भाई वहां बारिश होगी, वहां हवा चलेंगी, वहां का तापमान कैसा रहेगा, है ना। तो ये दो बार चार्ट है, ये ये जो इस तरह के चार्ट होते हैं इनको कहते हैं बार चार्ट, और जिसमें ये सिर्फ सीधे ऐसे ही लिखे होते हैं ये टैली चिन्ह, उसको हम कहते हैं तालिका, ठीक है बेटा। तो इसमें कह रहा है कि दो बार चार्ट है, इन दो अलग अलग दिनों में चार शहरों का अधिकतम तापमान दिखाया गया है और ये शहर हैं दिल्ली, शिमला, बेंगलोर और जैसलमेर। इतने ही हैं कि कभी गर्मी कभी सर्दी, कैसा मौसम होगा यहाँ पे। तो यहाँ से पता करते हैं एक जून को सबसे गर्म शहर कौन सा है, एक जून। तो देखो ये इसका तापमान लिखा हुआ है बेटा, तो जो जिसका ज्यादा तापमान है वहीं पे ज्यादा गर्मी होगी, है ना। तो यहाँ तैतीस है, ये अट्ठाईस रही अड़तीस जैसलमेर, तो जैसलमेर में सबसे ज्यादा है, एक जून को था। एक दिसंबर को कौन सा शहर सबसे ठंडा, ये देखो सबसे कम है इसका, तो ये क्या है, शिमला। शिमला में बहुत ज्यादा गर्मी नहीं पड़ती, वहां पे मौसम सामान्य ही रहता है। किस शहर में एक जून और तीस दिसंबर के बीच तापमान में सबसे कम बदलाव आया? कौन सा ऐसा शहर है जिसमें जून में भी उतना ही था और दिसंबर में भी लगभग उतना ही था, बहुत ज्यादा अंतर नहीं आया। तो ये देखते हैं कौन सा है बेटा। देखो यहाँ पे पहले में ये तैतीस है दिल्ली और इधर ट्वेंटी थ्री है, दस का डिफरेंस हो गया।
उसके बाद यहाँ पे ट्वेंटी टू है, यहाँ दस है, यानी कि ट्वेल्व का हो गया। फिर ये है बेंगलोर, बेंगलोर में ट्वेंटी एट और ट्वेंटी फोर, अट्ठाईस में ट्वेंटी फोर में चौबीस में कितना अंतर है? चार का अंतर है, ठीक है। उसके बाद ये जैसलमेर में जून में तो था अड़तीस और दिसंबर में पच्चीस, तो यहाँ कितना हो गया? तेरह का। तो कह रहा कम बदलाव किसमें आया है? तो सबसे कम बदलाव तो यहाँ इसमें आया है बेंगलोर में, ठीक है। तो यहाँ हम लिख देंगे बेंगलोर, ठीक है। अब आगे कह रहा है खुद करो, तुम्हें अपने आप करने हैं ये। किसी एक दिन किन्हीं भी तीन अलग अलग शहरों को चुनो और टीवी अखबार से उनका तापमान रिकॉर्ड करो। तुम्हें खुद ही करना है। मान लिया हम ले लेते हैं, अपना ही शहर ले लेते हैं रेवाड़ी, दूसरा ले लेंगे हम महेंद्रगढ़, है बेटा, और ले लेते हैं गुड़गांव। जरूरी नहीं है मैंने ये तीन लिखवाए तो तुम इन तीनों का ही लिखो, कोई और भी शहर लिख सकते हो। उनका टीवी में से या अखबार में से तापमान लेना और यहाँ पे लिखना, ठीक है, रिकॉर्ड करना है। और फिर तुम्हें क्या करना है, अब इस रिकॉर्ड से अपनी कॉपी में बार चार्ट बनाओ, ऐसा जो ऊपर दे रखा ना ये वाला होता है बार चार्ट, ऐसा ही चार्ट बनाना है। और अपने दोस्तों से इस बारे में कुछ प्रश्न पूछो, क्या वे तुम्हारा चार्ट समझ पाए। इसी तरह का चार्ट बना लेना है। इधर तो हम लिख देंगे तापमान, दस दस का अंतर ले लेते हैं, जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, और इधर उसमें जो शहरों का तापमान है उतने के सामने ये बार बना देंगे, ठीक है। अब बेटा आगे ऑस्ट्रेलिया में खरगोश। पहले ऑस्ट्रेलिया में कोई खरगोश नहीं थे। 1780 में ऑस्ट्रेलिया में खरगोश लाए गए। उस समय वहां पर ऐसा कोई जानवर नहीं था जो खरगोशों को खाता हो, इसलिए वहां खरगोश जल्दी जल्दी बढ़ने लगे। सोचो उन्होंने फसलों का क्या किया। खरगोश फसल को उजाड़ देते हैं ना, खाते हैं ना, तो कह रहे 1780 से पहले खरगोश नहीं थे, फिर कोई वहां कहीं और से खरगोश लेके गए, लेकिन वहां पे उस समय ऐसा कोई जानवर नहीं था जो खरगोश को खा ले, है ना। कौन सा जंतु होता है जो खरगोश को खाता है, पता है तुम्हें? शेर खा जाता है ना, हाँ, कुत्ते खा जाते हैं, है ना। तो बेटा अब उसके बाद कहता है कि वहां पे जल्दी जल्दी बढ़ने लगे। तो कैसे बढ़े? शुरू में दस खरगोश लाए गए थे और एक साल बाद अट्ठारह हो गए, दो साल बाद बत्तीस। तो बेटा अब ये देखो कि किस तरह से बढ़े। तो ये इसका बढ़ने का जो तरीका है वो क्या है, ये मैं तुम्हें बता देती हूँ। तो बेटा देखते हैं दूसरे साल में अट्ठारह कैसे हुए। तो कैसे हुए बेटा, बीस में से दो घटाएंगे तो हो जाएंगे, तो यहाँ पे दस है तो दस गुणा दो, कितने हो गए? बीस। और बीस में से हमने दो घटा दिए तो उत्तर क्या आ गया हमारा? अट्ठारह। अब इसी तरह से अगले का दुगुना करके देखते हैं। अट्ठारह गुणा दो कितना हो जाएगा? अट्ठारह दूनी छत्तीस। छत्तीस में से क्या घटाया हमने? चार। तो उत्तर क्या आ गया हमारा? बत्तीस। अब बत्तीस का दुगुना करो, बत्तीस गुणा दो कितने हो गए? चौसठ। और चौसठ में से हम कितने घटाएं कि अट्ठावन हो जाए? छह। तो देखो पहले हमने कितना घटाया? दो, उसके बाद चार, फिर छह। अगले में क्या करेंगे? आठ घटा देंगे, इसका दुगुना करेंगे और आठ घटा देंगे। और इसके बाद फिर क्या आएगा? जो भी आएगा उसमें से हम दस घटाएंगे। पांचवें साल में कितने होंगे? तो ये कैसे निकालेंगे हम? हम यहाँ निकालेंगे एक सौ आठ का दुगुना करेंगे, एक सौ आठ गुणा दो, ये कितना हो जाएगा? दो सौ सोलह। और दो सौ सोलह में से हमने दस घटाया, क्योंकि हम दो दो बढ़ाते जा रहे हैं बेटा। यहाँ हमारे पास दस कम कर दिए तो आ गया दो सौ छह। और छठे साल में कितने हो जाएंगे? फिर ये दो सौ छह का दुगुना करेंगे हम, कितना हो गया बेटा? चार सौ बारह। और अब इसमें से हम घटाएंगे कितने? देखो यहाँ पे हमने दो घटाए, फिर चार, फिर छह, फिर आठ, फिर दस, तो इसमें से कितने घटा करेंगे हम? हम करेंगे बारह। तो ये हमारे पास आ जाएगा चार सौ दस। ठीक है, तो अब इन्हीं पे आधारित हम ये आगे का सवाल देखते हैं। हर साल के बाद खरगोशों की संख्या पिछले साल की संख्या के दुगने से कुछ कम थी, या पिछले साल की संख्या से दुगनी थी, या पिछले साल की संख्या से आठ ज्यादा थी, या पिछले साल की संख्या के दुगने से कुछ ज्यादा थी। तो देखो बेटा, दुगना यहाँ पे हमने कैसे किया था? पिछले साल का से उसको दो से गुना किया और उससे में से कभी दो घटाए, फिर चार घटाए, फिर छह, ऐसे कम थी ना। तो ये पहला ही सही रहेगा कि पिछले साल की संख्या के दुगने से कुछ कम थी, कुछ कम थी, ना तो पूरा ही दुगना थी ना दुगने से ज्यादा थी। ठीक है बेटा, अब अगला कह रहा है छठे साल के अंत में खरगोशों की संख्या हो गई लगभग चार सौ, छह सौ या आठ सौ। छठे साल के अंत में, तो बेटा चार सौ का ये तो देखो साल की शुरुआत में है, शुरू में है ये, है ना। तो उसके बाद जब अंत जब आएगा यानी कि सातवीं साल शुरू होगी तो यहाँ पे कितनी हो जाएंगी, इसको हम दो से गुणा करेंगे फिर कुछ घटाएंगे चार सौ दस को, तो कितना आ जाएगा चार सौ दस गुणा दो, यानी कि ये हो गया 820 और इसमें से घटा कर देंगे चौदह। चौदह क्यों किया? क्योंकि बारह के बाद हम घटाएंगे चौदह, एक ज्यादा करके बारह तेरह फिर चौदह आता है, तो यहाँ पे बारह में दो जोड़ के जब हम घटाएंगे तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा आठ सौ छह। तो ये संख्या हमारी लगभग आठ सौ हो जाएगी। अब कह रहा है कि किस साल के बाद खरगोशों की संख्या हजार के पार हो जाएगी? बेटा आठ साल बाद हो जाएगी, है ना। इसी के साथ बेटा ये वीडियो हमारे यहीं समाप्त करते हैं और बाकी का पोर्शन हम करेंगे अपनी अगली वीडियो में, ठीक है। Thank you.